हेलो दोस्तों, welcome to special study with Ram में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बिग ब्रेकिंग न्यूज निकल कर आ रही है बिहार शिक्षक भर्ती को लेकर। चालीस हजार पाँच सौ छः प्लस छः हजार चार सौ इक्कीस कुल मिला के सैंतालीस हजार के करीब वैकेंसी निकल कर आ रही है बिहार शिक्षक भर्ती के लिए, जिसमें PGT, TGT, PRT, PET, others teachers recruitment शामिल हैं। इस भर्ती से जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी, आयु, योग्यता, वेतन, एग्जाम पैटर्न, सिलेबस, आपको कैसे तैयारी करनी है, इंटरव्यू होगा इसमें कि नहीं होगा इस भर्ती पर, सारी जानकारी बिल्कुल विस्तार से इस वीडियो के माध्यम से शेयर किया जाएगा। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखिएगा। ऑल ओवर इंडिया लेवल से एंड टीचर्स रिक्रूटमेंट की सभी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए यदि आप अभी तक हमारी इस यूट्यूब चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल में केवल टीचर्स रिक्रूटमेंट की सभी प्रकार के लेटेस्ट अपडेट को केवल प्रोवाइड कराया जाता है। साथ ही बता दूं दोस्तों कि इस साल की सबसे बड़ी वैकेंसी जारी की गई है बिहार राज्य के द्वारा, और इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि कौन-कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, क्या अदर राज्य वाले भी कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे कि नहीं सर कर सकेंगे, सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कराएंगे। आप वीडियो के इन तक बने रहें। यहाँ पे देख लें जो पब्लिक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, बिहार लोक सेवा आयोग विज्ञापन क्रमांक शिक्षा विभाग बिहार के अंतर्गत प्राथमिक विद्यालय में प्रधान शिक्षक के कुल चालीस हजार पाँच सौ छियानबे पद पदों पर नियुक्ति हेतु सुयोग्य भारतीय नागरिक एवं बिहार राज्य के निवासी उम्मीदवारों से विहित प्रपत्र में ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे। देख लें कब से कब आवेदन करने की प्रारंभिक जो तिथि अट्ठाईस तीन दो हज़ार बाईस, ऑनलाइन आवेदन भरने की जो अंतिम तिथि रहेगी बाईस अप्रैल दो हज़ार बाईस तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। देख लें जो पब्लिक नोटिफिकेशन जारी किया गया है चालीस हज़ार पाँच सौ छः पदों पर, तो अनारक्षित वर्ग के लिए देख लें सोलह हज़ार दो सौ चार पदे हैं और पैंतीस प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण के लिए पाँच हज़ार छः सौ छियासी पोस्टें हैं। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग जो ई डब्ल्यू एस वाले होते हैं चार हज़ार छियालीस पद और पैंतीस परसेंट में बारह सौ तीन पद। अनुसूचित जाति में छः हज़ार चार सौ सतहत्तर, अनुसूचित जनजाति में चार सौ अट्ठारह पोस्टें। अन्य पिछड़ा वर्ग में देख लें सात हज़ार दो सौ नब्बे, जबकि पिछड़ा वर्ग में देख लें चार हज़ार आठ सौ इकसठ पदे हैं। पिछड़े वर्ग की जो महिलाएं हैं उनके लिए देख लें बारह सौ दस पोस्टें, कुल मिलाकर चालीस हज़ार पाँच सौ छः पोस्टें इसमें हैं और पैंतीस परसेंट क्षैतिज आरक्षण में तेरह हज़ार सात सौ इकसठ पोस्टें निकल के आ रही हैं, जिनमें से देख लें सामान्य प्रशासन विभाग बिहार के के लिए देख लें आठ सौ दस पोस्टें निकल के आ रही हैं कुल दो परसेंट पर। और दिव्यांगजन के लिए देख लें दृष्टिबाधित बी आई के लिए देख लें चार सौ इक्कीस पोस्टें हैं, डीडी के लिए चार सौ दस पोस्टें हैं, ओएच के लिए तीन सौ संतानवे पोस्टें हैं और मनोविकार बहुदिव्यांग के लिए तीन सौ बयानवे पोस्ट निकल के आ रही हैं। आगे पूरी प्रक्रिया जान लें क्या क्या है। तो वेतनमान देख लें, प्रारंभिक वेतन जो रहेगा तीस हजार पाँच सौ एवं राज्य सरकार द्वारा समय समय पर किए जाने वाले वेतन पुनरीक्षण के आलोक में परिवर्तनीय होगा नहीं, बढ़ता भी जाएगा। अब देख लें कौन कौन कैंडिडेट अप्लाई कर लेंगे या शैक्षणिक योग्यता उनके पास क्या क्या होनी चाहिए तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। भारत का नागरिक हो और बिहार राज्य का निवासी हो, मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कम से कम पचास प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक उत्तीर्ण किया हो, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग, दिव्यांग, महिला, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के न्यूनतम निर्धारित अंक में पाँच प्रतिशत की पाँच प्रतिशत छूट दी जाएगी उनको। मौलाना मजहरुल हक अरबी एवं फारसी विश्वविद्यालय पटना बिहार राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड द्वारा प्रदत्त आलिम की डिग्री एवं कामेश्वर सिंह दरभंगा संस्कृत विश्वविद्यालय द्वारा प्रदत्त शास्त्री की डिग्री को स्नातक के समतुल्य भी माना जाएगा, जो अन्य बोर्ड से भी किए हैं। मान्यता प्राप्त संस्था से डीएलएड किए हों या बीटी किए हों, बीएड किए हों, बीएड बीएलएड किए हों या बीएससी एड किए हों या बीएलएड उत्तीर्ण हों तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। वर्ष 2012 या उसके बाद नियुक्ति शिक्षण हेतु शिक्षक पात्रता में परीक्षा में उत्तीर्ण हो या वर्ष 2012 से पूर्ण नियुक्त शिक्षकों के लिए दक्षता परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा, तभी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देख लिए नोट बहुत जरूरी है, शिक्षक पात्रता परीक्षा से अभिप्रेत हैं। बिहार सरकार एवं केंद्र सरकार द्वारा प्राधिकृत संस्थान द्वारा वर्ग एक से पाँच तथा छः से आठ में शिक्षक के पद पर नियुक्त हेतु आयोजित होने वाली पात्रता परीक्षाओं पर उत्तीर्ण होना चाहिए। उम्र सीमा देख लें, बिहार सरकार पंचायती राज संस्थान एवं नगर निकाय संस्थान अंतर्गत कार्यरत शिक्षक के लिए न्यूनतम एवं अधिकतम आयु सीमा अलग अलग निर्धारित नहीं की जाएगी, परंतु अधिकतम आयु सीमा दिनांक एक आठ दो हज़ार इक्कीस तक सेवानिवृत्त की उम्र जो होनी चाहिए साठ वर्ष से निर्धारित है, मतलब उससे अधिक नहीं होनी चाहिए, तभी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब देख लें क्या रहेगा सिलेक्शन इसकी प्रोसेस। तो सिलेक्शन प्रोसेस देख लें, चयन प्रक्रिया लिखित परीक्षा होगी आपकी, जिसमें से लिखित परीक्षा जो होनी है 150 अंकों प्रश्नों की होगी, जो वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पी होंगे, जिसमें समान अध्ययन के पचहत्तर अंक, डीएलएड विषय के पचहत्तर अंक का होगा, प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा, प्रत्येक गलत के उत्तर के लिए जीरो पॉइंट टू फाइव अंक निगेटिव मार्किंग दिया जाएगा और परीक्षा का जो समय है आपके पास दो घंटे दिया जाएगा। इनके अलावा देख लें साक्षात्कार नहीं लिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे थंबनेल में बताया था कि साक्षात्कार होगा कि नहीं होगा, तो इस बिहार परीक्षा में नहीं होगा।
अब देख लें तो जो कैटेगरी के लिए कैटेगरी वाइज आरक्षण की बात की जाती है तो ऑनलाइन आवेदन पत्र में इंगित कॉलम में आरक्षण का दावा नहीं करने का आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा यदि आप उसमें इंगित नहीं करते हैं। जात के आधार पर आरक्षण का लाभ उन्हीं उम्मीदवारों को मिलेगा जिनका स्थायी निवास बिहार राज्य में है, जो बिहार के मूल निवासी हैं। बाहर वाले मूल निवासियों को नहीं दिया जाएगा। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवारों को निम्नांकित प्रमाण पत्र जमा करना अनिवार्य होगा। जात प्रमाण पत्र, स्थायी निवास और डेसिमल प्रमाण पत्र आपको जारी दिनांक के अंदर अंदर का ही चाहिए, नहीं जीवित पंजीयन का चाहिए। पिछड़ी जाति, अन्य पिछड़ी जाति के उम्मीदवारों को क्रीम लेयर सहित प्रमाण पत्र जमा करना अनिवार्य होगा। अब देख लें जो आपको फॉर्म भरते समय जरूरी रहेगा। अनुसूचित जाति का जो एससी का कोड है यहाँ पे देख लें जीरो दो, एसटी का रहेगा जीरो तीन, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए जीरो चार, पिछड़ा वर्ग के लिए जीरो पाँच, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए जीरो सात उनका कोड वर्ड रहेगा। अब देख लें परीक्षा शुल्क क्या क्या रहेगी तो समान अभ्यर्थियों के लिए सात सौ पचास रुपये चार्ज लगेगा। केवल बिहार राज्य के अनुसूचित अनुसूचित जनजाति के लिए दो सौ रुपये, बिहार राज्य के सभी स्थायी निवासी आरक्षित व अनारक्षित महिलाओं के लिए दो सौ रुपये, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करती हो। दिव्यांगजन अभ्यर्थी जो चालीस परसेंट से अधिक है तो उनको दो सौ रुपये का चार्ज लगेगा, वह किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हों। ऑनलाइन आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि तो बता ही दी गई कि अट्ठाईस तीन दो हज़ार बाईस से फॉर्म चालू होगा अप्लाई करना, और इसकी अंतिम तिथि रहेगी बाईस अप्रैल दो हज़ार बाईस तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। देख लें फॉर्म भरने की प्रक्रिया दी गई है, आपको फॉर्म कैसे भरना है पूरी प्रक्रिया इसमें बताया गया कि ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है। ऑनलाइन आवेदन भरने से पूर्व आवेदक सुनिश्चित हो लें कि उनके पास कार्यरत ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर मौजूद है कि नहीं है। यदि दोस्तों आपके पास यदि ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर नहीं है तो आप पहले ईमेल आईडी ज़रूर से ज़रूर बनवा लीजिए, इसके बाद ही रजिस्टर करवाई। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे देख लें W W dot online B P S dot Bihar dot government in पर फॉर्म की पूरी प्रक्रिया उपलब्ध कराई गई, यहीं से आपको फॉर्म अप्लाई करना है। तो आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स भी होने चाहिए, एक फ़ोटो होना चाहिए, बाकी हेल्पलाइन नंबर भी दिया है यहाँ पे देख लें। Only query related online application ही मान्य रहेंगे जो हेल्पलाइन नंबर दिया है, इसके बाहरी चीज़ों के लिए नहीं है। तो आपकी इनमें से इस फॉर्म से लेकर कोई भी क्वेरी हो तो इसमें कॉल कर सकते हैं आप या क्वेरी कर सकते हैं। और इसको फॉर्म भरने से पहले आप इस पूरी प्रक्रिया को ज़रूर पढ़ लें, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं फॉर्म भरने के लिए तो बहुत ज़रूरी है उनके लिए ये जानना, यानी एक मिस्टेक का उनका फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। सो दोस्तों इनमें से कोई भी आपकी क्वेरी हो बिहार लोक सेवा आयोग से जो शिक्षक भर्ती निकली है, हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you.